हे वोट्ट सब गाईस कैसो आप सबी आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं शाओमी के MI11X 5G स्मार्टफून के बारे में और इसके लेटेस्ट सोफ्ट्वेर अपटेट के बारे में इंडिया में आप लोगों को HyperOS और Android का जो लेटेस्ट अपटेट है वो जल् यहां पर Complete HyperOS के फीचर्स हैं वो इस स्मार्टफून के अंदर आने वाले हैं या फिनी तो आज की इस वीडियो में इसी के बारे में लोग बात करने वाले हैं वीडियो को आप लोग कंप्लीट बोच करते लिए वीडियो आपको यह पसंद आती है तो आप लोग वीडियो क इंडिया में स्टेटर्स है वे अबर क्या चल रहे हैं वैसे सभी स्मार्टफून के लिए अपडेट्स है वो रोलिंग आउट होना स्टार्ट हो चुके हैं और MI 11X 5G जो स्मार्टफून है इसके लिए एक गोड न्यूस है वो यह है कि चाइना के अंदर अपडेट है वो क आपने MIUI 13 अपडेट के साथ में भी देखी होगी MIUI 14 अपडेट के साथ में भी देखी होगी तो जो चाइना के अंदर अपडेट है और रोल आउट हुआ है वहाँ पर आपको अपडेट का वर्जन नमर मिला है HyperOS 1.0.3.0 और Complete HyperOS के जो फीचर्स है वो भी देखने को मिल च करना है 25 से लेके 20 माई के बीच में आप लोगों को कभी भी अपडेट है वो देखने को मिल सकते है MI 11 AX 5G स्मार्टफोन के लिए और हाँ अभी Android अपडेट है उसका कुछ कंफर्म नहीं है कि Android 14 का अपडेट अब आपको MI 11 AX 5G स्मार्टफोन के अंदर मिलेगा या फिर न या फिर अपडेट रिलीज हो जाता है तो वीडियो आपको सबसे पहले हमारे चैनल पर मिल जाएगी कि कौन-कौन से नए फीचर से हैं वो यहां पर एड़ किये गए हैं तो चैनल को आप लोग सबस्क्राइब कर लेना और वीडियो आप लोगो को अच्छी लगी तो आप लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्स में देखने को मिल जाएगी मैं मिलता आप लोगों से नेक्स वीडियो में जेधिन वन्दे मातरम